वैसे प्रतिभा किसी पहचान की मोहताज नहीं होती है, बस जरूरत होती है एक अवसर की, जहां वो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर सके। आज हम आपको एक ऐसी ही शख्सियत से मिलाने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी प्रतिभा के दम पर देश के बड़े-बड़े टीवी शो में हैरतअंगेज करतब दिखाकर न सिर्फ उपस्थित लोगों को दांतों तले उंगली दबाने को मजबूर कर दिया, बल्कि अपने शहर और प्रदेश का भी मान बढ़ाया है। लेकिन इसके बाद भी वो अपनी गरीबी के चलते आज गुमनाम जीवन बिताने को मजबूर है।
हम बात कर रहे हैं ग्वालियर जिले के भितरवार अनुभाग के ग्राम खेड़ी डबरिया गांव के निवासी पहलवान गिरदावल सिंह की, जिन्होंने नाल उठाने में अपनी प्रतिभा को गरीबी एवं अपने परिवार के भरण पोषण के चलते नहीं उभार पाए। गिरदावल सिंह बॉम्बे में राज स्टूडियो में सोनी टीम पर सलमान खान के सामने 100 किलो की नाल उठाकर रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं। वहीं 2010 एवं 2011 में आंध्र प्रदेश हैदराबाद में भी ईटीवी शो पर उन्होंने अपनी कला दिखाई। इसके साथ साथ उन्होंने मध्य प्रदेश सहित देश के कई राज्यों में अपनी प्रतिभा को दिखाकर गांव का ही नहीं बल्कि प्रदेश का नाम रोशन किया है। लेकिन एक गरीब परिवार से नाता रखने वाले गिरदावल सिंह वापस अपने गांव में अपने परिवार के भरण पोषण में लग गए हैं। Khabar madhya pradesh से खास बातचीत करते हुए गिरदावल सिंह ने कहा कि अगर शासन स्तर से उन्हें कोई मदद मिलती तो वह आज भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर में अपना नाम रोशन करते। तो आइए देखते हैं क्या कुछ कहा पहलवान गिरदावल सिंह ने खबर मध्यप्रदेश के संभागीय हेड इमरान खान से खास बातचीत में।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि प्रतिभा किसी से छुपी नहीं होती और भितरवार अनुभाग की एक ऐसे प्रतिभाशाली जिन्होंने ग्वालियर चंबल संभाग ही नहीं बल्कि देश और अन्य देशों में भी अपना नाम कमाया, लेकिन कहीं ना कहीं एक गरीबी के कारण और एक पीछे बैकग्राउंड ना होने के कारण प्रतिभा को दबा दिया गया। आज हमारे साथ ऐसे ही मेहमान जो कि एक बड़े पहलवानों में शुमार हैं, जो कि सोनी टीवी पर सलमान खान के साथ शो कर चुके हैं एवं अन्य कई सेलिब्रिटियों के साथ शो कर चुके हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं गिरदावल सिंह जी, जो कि खेड़ी के जो चीनौर के पास खेड़ी गांव पड़ता है वहां से वो बिलोंग करते हैं और आज khabar madhya pradesh के पास पहुंचे हैं, क्योंकि इन्होंने पिछले लगातार 10 साल की उम्र से, पिछले जब ये 10 साल के थे जब से ही इन्होंने एक पहलवानी का काम, मतलब एक शौक था शुरू से। इनके पिताजी भी पहलवान रहे हैं, इनके दादाजी भी, यानी कि पुश्तैनी इस परिवार में पहलवानी रही है और एक बड़े पैमाने पर इन्होंने पहलवानी की है। जैसे कि मैं आपको बता पा रहा हूँ, मध्य प्रदेश के साथ साथ राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ एवं महाराष्ट्र एवं अन्य देश जैसे कि नेपाल आदि में इन्होंने पहलवानी करके और एक भितरवार नगर का नाम रोशन किया है। लेकिन कहीं ना कहीं एक प्रतिभा जो कि नगर को एवं शहर को एवं प्रदेश को नहीं दिखी और कहीं ना कहीं एक राजनीति का षड्यंत्र होकर एक प्रतिभा को छिपा दिया गया है। और इतनी बड़ी प्रतिभा उभर कर ये शायद भितरवार के लिए गौरव की बात नहीं है, बल्कि समूचे ग्वालियर चंबल संभाग और मध्य प्रदेश के लिए गौरव की बात है कि इतना बड़ा प्रतिभाशाली एक होनहार पहलवान जो कि कहीं ना कहीं एक अपने पीछे बैकग्राउंड एवं अपनी गरीबी के कारण प्रतिभा को निखार नहीं पाया और कहीं ऊंचे स्तर पर नहीं पहुंच पाया है। और आज हम बात करेंगे गिरदावल सिंह जी से कि आखिरकार उन्होंने ये सफ़र कैसे तय किया और सफ़र तय करने के बाद आज वो किस पोजीशन पर और कब से उनको शौक है। तो सबसे पहले तो मैं सर आपका khabar madhya pradesh में स्वागत करता हूं।
जी सर।
मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि जैसे कि आप इतने बड़े पहलवानों में शुमार रहे हो और आपने पहले जैसे कि कई राज्यों में खेला है और भारत की अगर मैं बात करूं, भारत के अलावा भी कई देशों में आप खेल कर आए हो, तो आपका सफ़र कहां से शुरू हुआ और किस तरह से आपको प्रेरणा मिली, मैं सबसे पहले ये आपसे जानना चाहता हूँ।
जी सर, ऐसा ये हमारा मतलब बहुत <clears throat> पुराना खेल है हमारे ग्वालियर चंबल संभाग का, यानी बुंदेलखंड का, मध्य प्रदेश का। और ये मैं बता नहीं सकता हूँ कि 500 या एक हज़ार वर्ष पुराना गेम है, लेकिन जिस परिवार में मैं पैदा हुआ हूँ <clears throat> बैंगना परिवार, जो हाल हम ररुआ मतलब कुछ समय ररुआ रहे, तो ये मतलब मैं अपने परिवार से शुरू करता हूँ कि मेरे यानी पिताजी के पिताजी, उनके पिताजी, मेरे परदादा यानी रणधीर सिंह <clears throat> वहाँ थे, मतलब ये उन्होंने करते थे, वो चिनौर में पड़ता। वहाँ से फिर हमारा परिवार चिक के कुछ कारणवश ररुआ पहुँच गया, तो ररुआ ग्राम में मेरा जन्म हुआ और मैं <clears throat> वहाँ से यानी दस बरस से इस खेल में लग गया। अभी लमसम मेरी उम्र कोई सैंतालीस अड़तालीस वर्ष की हो रही है, लेकिन मैं दस बरस से इस खेल का मुझे शौक़ लग गया और मैं करते करते इस खेल को मतलब क्षेत्र में नाम किया। उसके अलावा जैसे राजस्थान में करौली, हिंडौन, भरतपुर और उसके बाद यूपी में मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, इन इलाकों में मैंने अपने यहाँ का चिनौर का, ग्वालियर का नाम रोशन किया। इसके बाद जैसे फिर उत्तर प्रदेश में चित्रकूट, इलाहाबाद, बनारस, महोबा, हमीरपुर, ऐसे घूमते घूमते और फिर तुम्हारे बिहार में दरभंगा, बरौनी, जयनगर, फिर अपने देश को बॉर्डर को पार किया और हम नेपाल में जाके सिरहा ज़िले में कोई अंदर जाके वहाँ पर मेरे दो तीन कार्यक्रम हुए। और मेरा कार्यक्रम एक उसमें पंजाब में हुआ, लुधियाना में, जो कि पंजाब खेलों का गढ़ और वहाँ का लोकप्रिय खेल चलता है, तो उसमें किला रायपुर में मेरा कार्यक्रम हुआ, वहाँ भी मैंने दिखाया जाके अपने ग्वालियर का नाम रोशन किया। साढ़े तीन कुंटल वजन लेके मैं चला वहाँ पर स्टेडियम में और सात कुंटल वजन मैंने अपनी गोदी में रखा, वहाँ भी मेरा बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा। उसके चलते चलते मेरा सफ़र रुका नहीं। मैं एक बहुत गरीब परिवार से हूँ और उसके बाद यानी बच्चों का भरण पोषण, तीन बच्चे हैं मेरे पे। और उसके बाद मेरा कहीं ऐसा मतलब अचानक रास्ता चलते ग्वालियर में एक पढ़े लिखे महान सज्जन से परिचय हुआ, तो उन्होंने मुझे बताया, तो ऐसे कोशिश करते करते मेरा फिर सोनी टीवी चैनल पे कार्यक्रम 2010 में सुपरस्टार सलमान खान के साथ शो हुआ जो सोनी पे चला। उसके बाद फिर मेरा एक शो उसमें आंध्र तेलंगाना यानी तमिल में, उसमें हैदराबाद में अन्नपूर्णा फ़िल्म स्टूडियो में हुआ। उसमें बहुत कम से कम लमसम मैंने दस कलाएँ उसमें दिखाई थी और बढ़िया शो हुआ और अपने इस चीनौर का, ग्वालियर का, मध्य प्रदेश का नाम रोशन किया, जो कि ई टी वी चैनल पर 2011 में चला। और फिर उसके बाद हम लोग कर्नाटक में, यानी कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर के आजू बाजू क्षेत्रों में एक हमारा चेला है टाइगर वैरायटी पहलवान, उसको लेकर हम गए। तो वहाँ भी हमने देखा, यानी कम से कम मुझे पैंतीस छत्तीस वर्ष इस गेम में लगे हुए हो गया। और दो चार बार हमने भोपाल भी अप्लाई की कि भैया इसको ज़्यादा आगे न बढ़ाओ। मैं भोपाल टीटी नगर स्टेडियम में भी गया, वहाँ पर जाके एप्लीकेशन लगाया कि भैया नहीं तो इस खेल को हमने भोपाल भी अप्लाई की कि भैया इसको ज़्यादा आगे न बढ़ाओ। मैं भोपाल टीटी नगर स्टेडियम में भी गया, वहाँ पर जाके एप्लीकेशन लगाया कि भैया नहीं तो इस खेल को असली नाल जो कि हमारा ग्वालियर चंबल संभाग का, मध्य प्रदेश का, हिंदुस्तान का बहुत पुराना गेम है, तो इसको यहाँ की इसकी खेल सूची में जोड़ो। लेकिन हम गरीब लोगों की कौन सुनने वाला है। आजकल सारी दुनिया और हमारा देश क्रिकेट के पीछे पड़ा हुआ है। और ऐसा नहीं है इस खेल को ज़्यादा नहीं तो मध्य प्रदेश की सूची में जोड़ा जाए या इंडिया की सूची में जोड़ा जाए तो हमको कुछ खुशी होगी। और मेरा नेटवर्क नहीं, यहाँ मध्य प्रदेश नहीं, मेरा नेटवर्क अभी इस खेल का राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश हर जगह और जाते हैं वहाँ। यहाँ ग्वालियर में भी अभी बहुत अच्छे अच्छे लड़के इस खेल को मतलब खेल रहे हैं और अपनी प्राचीन परंपरा को आगे बनाए हुए हैं। लेकिन हमारे यहाँ के राजनेता और हमारे यहाँ की गवर्नमेंट इसका कोई ध्यान नहीं देती। हम गांव में जाते हैं, सौ सौ किलो के नाल उठाते हैं, कोई एक से दस का, पाँच का। मैंने उन्नीस सौ छियानवे में शीतला माता पे जो सबसे बड़ा नाल पड़ा है एक से तीस किलो को, उसको मैंने उन्नीस सौ छियानवे में बड़े मेला में उठाया था, जब मेरे में मात्र तिरसठ किलो वजन था। वो लोग उपलब्धि तो मुझे वहाँ के लोगों ने हिंद केसरी का सम्मान दिया। एक बार आगरा में, आगरा से जलेश्वर रोड में गांव पड़ता है आमलखेड़ा गायत्री मंदिर, उसके पास में गांव पड़ता है पैसे ही, वहाँ पर मुझे हिंद केसरी का सम्मान, ऐसे कई बार मुझे बड़े बड़े दंगलों में हिंद केसरी का सम्मान मिला है। और एक बार बिलौआ गांव में दंगल हुआ था, जो कि मेरे गुरु समान है श्रीमान कमलेश पहलवान पाल साहब, जो कि अभी इस वक्त अपना लुधियाना में नारंगवाल गांव में मल्ल अखाड़ा चला रहे हैं। उनको पता चला कि ग्वालियर में ये गिरदावल सिंह पहलवान जो कि अपने ग्वालियर का नाम रोशन कर रहा है, तो उन्होंने वहाँ पर आके लोगों को बताया और एक बहुत बड़ा हिंद केसरी दंगल हुआ, उसमें मुझे बुलाया गया। तो वहाँ पर मुझे हिंद केसरी गुर्ज से सम्मानित किया और ग्यारह हज़ार रुपये और केसरी पट्टा दिया और लोगों को बताया कि ये लड़का अपने भविष्य में अभी ग्वालियर क्या देश में नाम करेगा और विदेशों में भी जाने वाला है। मैंने कहा गुरुजी जाने वाला नहीं है, मैं जा चुका हूँ, लेकिन कोई सुनता नहीं। तो बोले कि मैं आपको पूर्णतः आशीर्वाद देता हूँ और भगवान से कामना करता हूँ कि कभी न कभी तेरे साथ देरी हो रही है, लेकिन परमात्मा के यहाँ अंधेर नहीं है, कभी न कभी सफलता मिलेगी। ऐसे मेरा काम चल रहा है और मेरे काफ़ी चेला हमारे शिष्य भी हैं क्षेत्र में, गांव में, हमारे बच्चे भी करते हैं इस खेल को, हम सिखाते हैं। और लेकिन
क्योंकि आप गांव में निवासरत हो, अब चूंकि अभी आप इस समय में क्या कर रहे हो और आगे का आपका क्या सोच क्या है कि किस हद तक इस गेम को आप ले जाने की प्रयासरत है? अगर सरकार से और क्या आप मांग रखना चाहते हो? जैसे कि सरकार, आपने बताया कि सरकार ने नहीं सुनी और सरकार के द्वारा इस हमारे गेम को एक उसमें खेल, खेल गेम में शामिल किया जाए, तो आगे आपका जो कि चंबल क्षेत्र, चूँकि चंबल क्षेत्र की एक बहुत बड़ी बात है कि आप गौरवान्वित तो महसूस कर रहा हूँ अपने आप को मैं भी कि आप इतनी बड़ी प्रतिभा और जो कि कहीं आज तक देखने को नहीं मिली है, तो वो आगे की आपकी क्या प्लानिंग रहेगी?
आगे की हमारी जो है कि हमारे मध्य प्रदेश केंद्र की गवर्नमेंट हमारी और कुछ देख है और हम ये कामना करते हैं कि मान लीजिए जैसे क्रिकेट के स्टेडियम बने हैं, ऐसे हमारे जो मैं, जो मेरा कहना है और मेरे साथी और भी पहलवान हैं मेरे साथ के, मेरे से सीनियर भी हैं, कुछ मेरे से जूनियर भी हैं और मेरे साथी हैं। हमारा सोच है कि इसको भाई मान लीजिए केंद्र की सूची में नहीं जुड़ता जुड़ रहा है तो हम मेन मध्य प्रदेश के निवासी हैं, इस गेम को मध्य प्रदेश तक तो शामिल किया जाए। और हमारे यहाँ के जो मंत्री मिनिस्टर और खेल वाले जो अधिकारी हैं, डायरेक्टर हैं, वो तो, वो भी तो देखें ये कि ग्रामीण में भी खिलाड़ी पहलवान हैं कोई, तो हमारा सोच है कि ये और हमारे चंबल की बुंदेलखंड की परंपरा हमेशा के लिए चलती रहे, हमारी ये सोच है। कुछ नहीं तो हमको कुछ यहाँ गांव में जैसे खेल ग्राउंड बनाते हैं उनमें एक तरह का मतलब उसमें इसको सेट किया जाए, अखाड़ा बनाया जाए और हमको कुछ राहत दी जाए इसमें, तो हम आगे भविष्य के लिए नए नए खिलाड़ियों को, पहलवानों को तैयार करेंगे। और ये परंपरा को विलुप्त हो रही है, जैसे मान लो लोग दो चार साल में पहलवानी करते हैं गांव के लोग, अरे बोले इसमें कुछ नहीं है, इसको बंद करो। तो मेरा ये, मैं अपने दिल के अंदर से बोल रहा हूँ कि हमारी इस बात को गौर करें और सुनें और समझें और इसके खेल के लिए कुछ मतलब हमको राशि जैसे प्रदान करें, अखाड़ा बनवाएं तो हम इस खेल को ज़िंदा रख सकें और भविष्य में ये हज़ारों वर्ष पुराना हमारा खेल, इस खेल का अगर हमारी बात को कोई भी अधिकारी या राजनेता झूठी समझता है तो इसका सर्वे किया जाए कि हमारे अभी इस प्रेजेंट में किस गांव में किस मंदिर पे, जैसे शीतला माता हमारे ग्वालियर का ऐतिहासिक मंदिर है, वहाँ पर देखो तो दस बीस नाल पड़े हुए हैं। नवदुर्गा अष्टमी को वहाँ पर एक नाल का दंगल होता है, उसके बाद कुश्ती होती है। और हमारा शनि धाम मंदिर गुरावल, वहाँ भी एक कार्यक्रम चलता है, हर शनिचरी मावस को हजारों दस पंद्रह हज़ार आदमी का भंडारा होता है। और हमारे बिल्कुल भितरवार से लगा हुआ जैसे लखेश्वरी माता का मंदिर, अभी हमारे यहाँ के माता महादेव भगवान देवता जब मैं हमारे यहाँ क्षेत्र कराया, उसमें कार्यक्रम को, कार्यक्रम में मुझे वहाँ पर कोच यानी रेफरी रखा गया। मैं इस क्षेत्र का सीनियर पहलवान हूँ और वहाँ पर कार्यक्रम बहुत अच्छा हुआ, सभी लोगों ने देखा। तो जगह जगह हम कार्यक्रम, और जैसे एक कार्यक्रम होता है होली की पर्वा को भैंसनाई गांव में सिद्धपुरा, वहाँ के सम्माननीय कल्लू पटेल साहब सरपंच और मलखान सिंह पहलवान जो पुराने पहलवान हैं, यानी आजकल आज के समय में सिद्धपुरा का दंगल जो है कि वहाँ पर मैं उस दंगल को अखिल भारतीय दंगल का वो देता हूँ, नाम देता हूँ। उसमें 120 किलो की नाल पड़ी है और ये होली की परवाह को होता है। और जिला शिवपुरी में होली की तीज को ग्राम पारागढ़ जो कि मगरौनी के और कांकर के बीच में पड़ता है, बजरंग बली हनुमान जी का विशाल मंदिर है, वहाँ पर बहुत बड़ा दंगल होता है, 20-25 हज़ार लोगों का भीड़ होता है और हम हर उस दंगल में हर साल जाते हैं और इस प्रतियोगिता का असली नाल प्रतियोगिता का कार्यक्रम हर साल कर, कर करवाते हैं और होता है। और कामना करते हैं कि हमारी बात को सुनें और समझें और इसको आगे बढ़ाएं।
तो आपने सुना विस्तार से, जैसे कि पहलवान गिरदावल सिंह ने बताया कि प्रतिभा कहीं ना कहीं एक बड़ी है, लेकिन कहीं ना कहीं एक अपनी गरीबी और बैकग्राउंड पीछे का या राजनीतिक एक करियर ना होने की वजह से उस प्रतिभा को छिपा दिया गया था। और उनका दुखड़ा आप स्पष्ट खबर मध्यप्रदेश पर देख सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने अपनी प्रतिभा के प्रति अपनी उदासीनता रवैया बताया, क्योंकि इतने बड़े प्रतिभाशाली एक भितरवार ब्लॉक में होना एक ग्वालियर चंबल के लिए ही नहीं बल्कि पूरे मध्यप्रदेश के लिए गौरवान्वित की बात है कि जो कि सलमान खान सहित कई सेलिब्रिटियों के सामने अपनी प्रतिभा नाल, जो कि एक क्विंटल बीस किलो और एक क्विंटल पचास किलो आदि की नाल है, वो अपने गले से और अपने एक एक हाथों से सलमान खान के सामने उठाए थे और भरी मंच से उनको सलमान खान एवं कई सेलिब्रिटियों ने उनको सम्मानित भी किया था। तो वो भी सरकार से यही मांग करते हैं कि मेरी प्रतिभा को कहीं दबाया ना जाए और मेरी तो उम्र हो गई है, लेकिन आने वाले समय में इस गेम के, इस जो कि दंगल के जो खिलाड़ी हैं या नाल उठाने के शौकीन हैं, उनको कहीं ना कहीं उनको एक उचित स्थान मध्यप्रदेश में दिया जाए, जिससे कि कहीं ना कहीं इन प्रतिभाशालियों का भी एक मार्गदर्शन एवं एक उत्साह बढ़ेगा। क्योंकि इस तरह की प्रतिभा अगर छोटे से भितरवार जैसे ब्लॉक से अगर निकल के जाती है तो कहीं ना कहीं ये मध्यप्रदेश और ग्वालियर चंबल और भितरवार के लिए गौरवान्वित की बात है। तो khabar madhya pradesh भी यही अपील करता है कि इस तरह के पहलवान की प्रतिभाओं को कहीं ना कहीं छुपाया ना जाए और ऐसी प्रतिभाओं को उभार कर आगे लाया जाए। आप देखते रहिए khabar madhya pradesh. कैमरामैन विवेक श्रीवास्तव के साथ संभागीय हेड इमरान खान, khabar madhya pradesh.